पराम राम, दिल्ली मेट्रो का एक कांड तुम लोगों नहीं से बहुत सुना होगा जो बहुत चरजा में रहता है कि देली खुछ न पुछ कांड होते है किमेट्रो में लगे पड़े हैं मतलब आजीब तरीके की हरकते हो रही है मतलब हर लेवल जो भी है वह पार कर दे रहे लेकिन अब लोग इसको ट्रोल कर रहे हैं कि वो कपड़े पहन के कैच या ही दिल्ली मेट्रो में करों गे यह उठा के बारभें तो जादा बेतर है फिर गयान नहीं बारिक हम सीधे चलेंगे मेरे आख़ देखी बाते हैं तो इस वजह से जूट तो इसको नहीं सकते हैं और जो लोग भी किसी भी चीज को करने में कोई दिकत नहीं होते हैं तो उनके लिए कुछ ना कुछ adjustment करना पड़ता है यह इसमें कोई बड़ा साइंस नहीं है लेकिन यहां पे तुम्हें एक चीज समझनी पड़ेगी कि यही वो टाइम होता है जब हम खुद को बिल्ड कर रहे होते हैं और य किसी के साथ सेट हो जाओगे या तुम्हें सेट कर रहा है किसी को जो भी चीजे होती है सिर्फ इस जुगाट में अगर कोचिंग जा रहे हैं तो यकीन मानू तुम्हारे जितने भी दो तीन लाक रुपए हैं डेट दो साल का टाइम है वो टोटली वेस्ट हो रहा है तो उ उस कंडीशन में तुम्हें यह चीज समझनी पड़ेंगी कि जो चीज तुम्हें बना नहीं रही है उसको तुम्हें हटाना पड़ेगा अपनी लाइफ से क्योंकि आज तुम्हें मजा आ जाएगा ठीक है चलो तुम किसी लड़की के साथ हो तुम 6 महीने की कोशिंग में देली मज़ा आ रही है तुमें बढ़ी चीजें चलन Zoe सब कुछ हो रहा है लेकिन 6 मेंनेपर जब रियल्ट नहीं आएका टब क्या वो लड़की भी तुम्हारे साथ नहीं अहीं टब क्या लड़का तुम्हें आहीं पहूंचने वाले को कशे तुम 10 साल त्यारी का लोग ज इसकी एक चीज और हम तुम से कहेंगे इसका कहीं न कहीं बड़ा रीजन टीचर्स भी है is जूफारा बात बिदेक्टर टीचर को सबसे बड़ा रीजन लगानों। सबसे बड़ा रीजन अज कर टीचर भी हो सकते, क्य कोचिंग के नाम पर तुम्हें नाम तो पता ही होंगे को बहुत सारी मेड़ा में जो आलेडी नाच रही है रिल पर जो अब देखो जिस टीचर से तुम पढ़ा रहो जिनके रिस्पैक कर रहे हैं तो कुछ चीजे तो हॉर्मोन से वह नहीं देखते हैं कौन के आए सामने ठी हर एक मुखरजी नेगर की स्टोरिय में पता नहीं है क्या मुखरजी नेगर में जितने लोग रहे रहे हैं में आधे से जाधा तो इसी में इनवाल्व है क्यों क्योंकि ये बहुत अच्छा काम है इसमें डोपामिन शॉट तुरंद मिलता है हमारा दिमाग ट्रिगर बहु मुखरजी नेगर जैसे सहर में रह रहा है उसके बाद इक आंड कर रहा है तो किसी काम के हो नहीं तुम राम राम जहें